दोस्तों आपको हमेशाद दुनिया में अनेकों प्रकार के जीव जन्तु देखने को मिलते हैं वे सभी अपनी अलग-अलग काबिलियत के लिए जाने पहचाने जाते हैं आज के इस वीडियो में हम आपको दुनिया के कुछ ऐसे पशुओं और जानवरों के बादे में बताएंगे जिनका अस्तित्व होने पर आपको यकिन नहीं होगा दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे और वीडियो देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें अंगोरा खरगोश दोस्तों यह एक अंगोरा खरगोश है यह खरगोश लंबे समय तक उन के लिए पाले गए घरेलुक खरगोश की नसल है आम तोर पर इसका पर एक वर्ष में दो बार कत्रन करके निकाल दिया जाता है अंकोल वातुसी यह अंकोल वातुसी नामक एक बैल है जिसको अंकोल लोंग हार्न के नाम से भी पुकारा जाता है अक्सर यह जानवर अपने विशाल सिंग के लिए जाने जाती है इस रिकोर्ड धारक अंकोल वातुसी बैल के एक सिंग की लंबाई लगभग 40 इंच के बराबर होती है गलकस अट्लांटिकस गलकस अट्लांटिकस एक अनुधा समुद्रि सपार्ट जीव है जिसको ब्लू ड्रेगन के नाम से भी जाना जाता है यह जीव पानी की सतह के तनाव का उपयोग करके उपर की तरफ तैरते हैं जहां यह हवाओं और सागर की धाराओं की साथ बैते हुए चले जाते हैं यह अपने विचेस रंग का छलावरण के रूप में उपयोग करते हैं क्योंकि यह पानी की सतह पर तैरता है गोल्डन कच्छुवा बीटल पत्ती बीटल परिवार में क्रिसलर नाम की एक प्रजाती है जो मूल ग्रूप से अमेरिका में पाए जाते हैं इनकी दो उप प्रजातियां भी हैं जिनको SSP, बायो कोलोर और SSP, सिक्स्पून काटाटा कहते हैं यह चमकिला धातुई बग उद्यान के पौधों पर फीड करता है लोगनोज बैट फिश को त्रिकोणी आकार का एक फ्लेट जीव है जिसकी चमकदार नारंगी लाल होट इसकी विशेशता है यह अनोखा जीव अट्लांटिक महासागर में 29 से 230 मिटर की गहराई में पाहे जाता है इसमें परिवार में अन्य लोगों की तरह एक त्रिकोणी शेर है और रंग पीला बैगनी बैगनी स्पोट तथा नारंगी लाल के होट से भिन होता है पैंगोलीन फोल्डी डाटांग गड़ का एक इस्तंधारी प्राडी है इसकी शरीर पर केराटेन के बने शलक नुमा संग्रचना होती है जिससे यह अन्य प्राणियों से अपनी रक्षा करता है पैंगोलीन ऐसे शल्यों वाला अकेला ज्याद इस्तंधारी है यह अफ्रीका और एशिया में प्रकर्टिक रूप से पाये जाता है इसे भारत में सलु साप भी कहते है अंद विश्वासी प्रथाओं के कारण इसका अक्षर शिकार भी किया जाता रहा है जिसकी वज़े से पैंगोलीन की सभी प्रजातियां अब संकट ग्रस्त मानी जाती है और उन सब उपर विलुप्त होने का खत्रा मंडरा रहा है लेप्टोसिल्फस लेप्टोसिल्फस का अर्थ है सिलिम सिर्ट जो दिखने में एकदम पारदर्शी लारवा की तरह होता है इसका शरीर अंदर से पारदर्शी जैली की तरह होती है और बाहरी मेम्रों के साथ मास पेशियों की एक पतली परत होती है उसके शरीर के अंग छोटे छोटे होती है और उसके पास पेट के लिए केवल एक सरल ट्यूब होती है लिप्टो सिल्फी लार्वा रात में सागर के उपरी बाग में 100 मिटर की गहराई तक तेरती है और अक्सर दिन के दोरान ये और भी अधिक गहराई में चले जाते है जापानी मकडी केकड़ जापान के मकडी केकड़े मैक्रू शेरा काम पर फेरी समुद्रे केकड़े की एक प्रजाती है जो जापान के चारो और पानी में रहता है यह किसी भी और्थोपोर्ट का सबसे बड़ा लिग स्पैन है जो पंचे से पंचे तक 5.5 मीटर तक लंबा हो सकता है इसके शेरीर की चोड़ाई मैस 40 सेंटीमेटर के आकार तक बढ़ सकती है तथा इस पूरे केकड़े का वजन 19 किलो ग्राम तक हो सकता है दोस्तु अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक और शेर करना ना भोले आप हमें फेस्बुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते है और आप हमारी वेबसाइट छोटुनएट.com पर भी वेजिट कर सकते है